जय श्री कृष्णा, राधे राधे, स्वागत है आप सभी का मेरे सुपर लोकगीत चैनल में। दोस्तों, आज मैं बताऊंगी आपको लड़का होने की सिर्फ तीन निशानियां बताऊंगी, तीन ऐसे लक्षण बताऊंगी जो कि काफ़ी महिलाओं के अंदर देखे गए हैं और काफ़ी प्रचलित हैं ये लक्षण जो आज मैं आपको बताने वाली हूँ। अक्सर हमारे बूढ़े बुजुर्ग जो बताया करते हैं वह लक्षण कहीं ना कहीं सही बैठते हैं और इनमें से कुछ लक्षण ऐसे भी हैं जो मेरे ऊपर फिट भी बैठे हैं। तो गाइस, जब भी प्रेग्नेंट औरत होती है, माँ बनती है, जैसे ही उसको पता लगता है गाइस कि हम माँ बनने वाले हैं, तो वो काफ़ी उत्सुक रहती है ये जानने के लिए। उसके अंदर जिज्ञासा उठती है, तरह तरह के सवाल उठते हैं कि हमारी जो आने वाली संतान है वह लड़का होगा या लड़की। तो गाइस, अगर पहले से दो लड़की हैं, तीन लड़की हैं, तो उनके अंदर ये ज़्यादा जिज्ञासा होती है कि हमारी बहन के लिए एक भाई हो जाए। तो इस तरह की गाइस, अगर आप हम इस लक्षण को जो बता रहे हैं आपके ऊपर अगर फिट बैठते हैं तो आप भी अपनी जिज्ञासा को दूर कर सकते हैं कि आपके आने वाली जो संतान है वह लड़का होगा या लड़की। हम ये नहीं कहते कि जो सौ परसेंट सही हैं या आपके ऊपर फिट बैठते तो लड़का ही आपको हो, और हम लड़का लड़की में कोई भेदभाव नहीं करते हैं और ना ही हम ऐसा कोई बढ़ावा देते हैं। प्लीज़ हमारी वीडियो को देखकर आप कोई भी ऐसा गलत कदम ना उठाएं जिससे आपकी बेबी को नुकसान हो सके। और दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले जो मेरे चैनल पर न्यू है, चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में बेल आइकन बटन को प्रेस करें मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। एंड में पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दें, आपके लाइक से हमें बहुत खुशी मिलती है। और दोस्तों, सबसे जो पहला लक्षण मैं आपको बता रही हूँ, अगर आपके शुरुआती दिनों में पहली तिमाही में अगर आपको, जैसे आपको सब्जी बनाते हो, प्याज है, लहसुन है, सब्जी बना रहे हो उसमें स्मेल आ रही है, या रोटी बना रहे हो उसमें स्मेल आ रही है, आपको जी मिचलाता है आपका, चने की दाल खासकर आप बनाते तो उसमें आपका जी मिचलाता है, मीठा देखकर आपका जी मिचलाता है, उल्टियाँ जैसा लगता है, वॉमिटिंग जैसा, तो ये एक लड़का होने का शुभ संकेत माना जाता है। गाइस, ये लक्षण काफ़ी महिलाओं के अंदर देखा गया, प्रचलित है। हमारे अक्सर बूढ़े बुजुर्ग भी इस लक्षण के बारे में बात किया करते हैं। बात करते हैं नेक्स्ट लक्षण के बारे में। गाइस, अगर आपके सिर में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, आपको चिड़चिड़ापन रहता है, आपके सिर में दर्द रहता है, आपके कंधों में दर्द रहता है या आपकी कमर में बहुत दर्द रहता है, इन चीज़ों इन चीज़ों में अगर आपके तीसरे महीने से लेकर सातवें, पाँचवें, छठवें महीने तक ऐसे दर्द रहता है, नौ महीने तक, तो आप ये तीसरे महीने से शुरू हो जाते हैं। अगर ये चीज़ आपके अंदर भी है, आप नोटिस करना कि आपके अंदर भी ये चीज़ है, तो ये एक लड़का होने का सही संकेत माना गया है, जो कि ये मेरे अंदर भी बिल्कुल फिट बैठा था। गाइस, बात करते हैं नेक्स्ट लक्षण के बारे में। गाइस, अगर आपको नारियल नज़र आ जाता है, सपने में अगर आपको नारियल दिख जाता है तो ये भी एक लड़का होने का शुभ संकेत माना जाता है, क्योंकि सपने में नारियल हर किसी को नहीं दिखता, उसको ही दिखता है जिसने बेबी बॉय को कंसीव किया हुआ है। नारियल लड़के का रूप माना जाता है, बॉय का रूप माना जाता है। गाइस, अगर नारियल दिखता है, फलों में आपको अनार, अमरूद, सेब ऐसी चीज़ें नज़र अगर आती हैं तो आप अंदाज़ा लगा सकती हैं कि आपकी आने वाली जो संतान है, आपने एक बेबी बॉय को कंसीव किया हुआ है। गाइस, वीडियो पसंद आए तो शेयर ज़रूर करें ताकि औरों को पता चल सके, औरों को और भी लाभ उठा सकें इसके बारे में। जय श्री कृष्णा।